तलबा अस्सलाम वालेकुम। अपने अम्मी अब्बू से पूछे, आज से तकरीबन पचहत्तर साल पहले हमारा मुल्क भारत अंग्रेज़ों का ग़ुलाम था। अंग्रेज़ हम भारतीयों पर बड़े जुल्म करते थे, हमें बहुत सताते थे। ऐसे में हमारे रहनुमाओं को हमारे वतन को आज़ाद कराने का ख़याल आया और वतन को आज़ाद करवाने की खातिर कई लोगों को अपनी जान की कुर्बानी देना पड़ी, जेल जाना पड़ा। ऐसे रहनुमाओं में गांधी जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल और ऐसे कई रहनुमाओं की कोशिशों से हमारा मुल्क पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हो गया। प्यारे बच्चों, आपको याद होगा हम हर साल स्कूल में पंद्रह अगस्त, छब्बीस जनवरी के मौके पर गांव में प्रभात फेरी निकालते हैं, आज़ादी के नारे लगाते हैं और स्कूल में आकर झंडे को सलामी देते हैं। वही झंडा हमारा परचम कहलाता है। तो प्यारे बच्चों, आज हम इसी परचम के ताल्लुक से सबक पढ़ेंगे। सबक का नाम है हमारा परचम।